हाय एवरीवन, आज की हमारी रेसिपी है रसमलाई। वैसे तो रसमलाई छेने का बनता है, मगर हम आज पनीर से बनाएँगे। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पनीर ले लिया है। इसको क्या करना है, हमें मिक्सी में पीस लेना है। पीसने से क्या होगा कि आप इसको मतलब आपको ज़्यादा गूंदना नहीं पड़ेगा हाथ से, इसीलिए पहले हम इसको तोड़ लेंगे, उसके बाद इसको मिक्सी में पीस लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे मिक्सी में इसको पीस लिया है और मैं इसको प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो मैं आपको इसको स्पून से दिखाती हूँ। देखिए मतलब ये कितना कितना अच्छा से पिस गया है, जिसे आपको ज़्यादा गूंदने का, गूंदना भी नहीं पड़ेगा और ना फटने का डर भी नहीं रहेगा। उसी के साथ हमने यहाँ पे लिया है दो चम्मच मैदा और आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और हथेली की सहायता से इसको दो चार बार इसको पीसेंगे। तो देखिए कितना अच्छे से हमारा डो बन के रेडी हो गया है। तो जितना हमारा प्लेट में लगा है सारा समेट लेंगे और पहले गोल बना के देखेंगे। अगर अच्छे से गोल बन रहा है और कोई क्रैक नहीं है तो मतलब हमारा जो डो है रसमलाई का वो रेडी हो गया है। तो हम इसको थोड़ी देर रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। घर पे हम बनाते हैं तो छेने का बनाते हैं, मगर आप इस पनीर से बना के देखिएगा बहुत ही टेस्टी बनता है और यकीन नहीं होता कि ऐसा भी बन सकता है। उसके बाद मैं ले रही हूँ काजू और बादाम, इन सबको मैं अच्छे से एक बार इसको थूर दूँगी। मतलब वैसे तो कटिंग करना चाहिए, पर मैं इसको अगर हम इस पर अगर अच्छे से इसको प्रेस करके तोड़ते हैं तो देखिए अच्छे से प्रेस हो जाता है और ये टूट भी जाता है। कटिंग करने में ज़्यादा टाइम लगता है और वैसे पीसने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, इसलिए मैंने इसको पीस ही दिया है। तो देखिए बारीक बारीक पीसा है, ज़्यादा महीन नहीं पीसा है। तो हमारा ड्राई फ्रूट भी रेडी हो गया है। उसके बाद हम यहाँ पे हमने जो डो रेडी किया था उसका क्या करेंगे, हथेली पे पहले घी लगा लेंगे। घी ऑयल जो आप लगाना चाहते हैं वो पूरे हथेली पे लगा लेंगे और छोटा छोटा रसमलाई बनाएँगे। तो मैं यहाँ पे छोटा छोटा रसगुल्ला जैसे बना रही हूँ। आप रसगुल्ला जैसे बना के उसको पेड़े के जैसे भी बना सकते हैं, पर मैं रसगुल्ला जैसे बना रही हूँ। तो इसका सबसे खास बात यह है कि आपको बस इसमें क्रैक नहीं आना चाहिए। अगर ये क्रैक आ जाएगा तो फिर नहीं अच्छा होगा, मतलब ये फट जाएगा वो चाशनी में, इसीलिए इसमें क्रैक नहीं होना चाहिए। इसलिए डो को अच्छे से हमें गूंदना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारा रसगुल्ला बना के रेडी कर लिया है। आप अपने साइज़ के हिसाब से बना सकते हैं, थोड़ा सा साइज़ में बड़ा बना सकते हैं या फिर छोटा बना सकते हैं या फिर मीडियम भी बना सकते हैं। तो मैंने थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा बनाया है। तो देखिए लास्ट वाला भी मैंने यहाँ बना के रेडी कर लिया है। उसके बाद हम बनाएँगे चाशनी। तो इसको हमें चाशनी में उबालना है। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच मतलब सॉरी एक कप से डेढ़ कप चीनी लिया है। उसी के साथ चार कप पानी लिया है। अब क्या करेंगे, चीनी और पानी को मिक्स कर लेंगे।
जब हमारा चाशनी में उबाल आ जाएगा तो हमने जो रसगुल्ला बनाया है वो इसमें डाल देंगे और इसको बॉईल करना है हमें। तो देखिए मैंने सारा रसगुल्ला इसमें डाल दिया है और इसको हमें बॉईल करना है। इसको हाई फ्लेम पे बॉईल करेंगे, लो फ्लेम पे नहीं। और बीच बीच में क्या होता है ना, मतलब चाशनी का थोड़ा सा पानी जो है वो गाढ़ा होने लगता है, तो बीच बीच में थोड़ा सा जो पानी मतलब साइड साइड हो जाता है ना, तो बीच में से चम्मच की सहायता से हम पानी उसके ऊपर डालते रहेंगे। और अब दूसरे वाले गैस पे पानी गर्म कर लीजिएगा, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा हम पानी भी डालते रहेंगे। गर्म पानी डालना है, ठंडा नहीं, जैसे कि मैं डाल रही हूँ वैसे ही। इससे क्या होगा, आपका रसगुल्ला है जो अच्छे से फूल जाएगा और फूटेगा भी नहीं और कच्चा नहीं रहेगा। तो मैं बीच बीच में गर्म पानी इसलिए ऐड कर रही हूँ, आप भी ऐड करिएगा तो आपका रसगुल्ला एकदम अच्छा बनेगा। तो देखिए हमारा रसगुल्ला अच्छे से फूल गया है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा रसगुल्ला हो गया है? तो एक कटोरी में हमें पानी लेना है और उसमें जो है हमारा रसगुल्ला डालना है। अगर हमारा रसगुल्ला अंदर जाके बैठ गया तो मतलब हमारा रसगुल्ला अब पक चुका है। तो जैसे कि देख सकते हैं मेरा रसगुल्ला अंदर जाके बैठ गया तो मतलब पक गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक प्लेट में छान लेंगे। तो मैं एक ही करके इसको निकाल लेती हूँ क्योंकि ये बहुत गर्म है इसीलिए। तो देखिए मैंने सारे रसगुल्लों को निकाल लिया है और जो एक्स्ट्रा पानी है उसको थोड़ा सा मैं साइड से निकाल दूंगी, नहीं तो क्या होगा, ठंडा होगा तो ये सब पानी सोख लेगा, इसीलिए अभी निकाल लेती हूँ। तो देखिए मैंने सारा पानी निकाल लिया है। उसके बाद वही वाला पैन लेंगे, उसमें हम आधा लीटर दूध इसमें डालेंगे और दूध को हमें बॉईल करना है पहले। तो हम यहाँ पे रसमलाई का रस बना रहे हैं। तो देखिए हमारा दूध में बॉईल आ चुका है। एक बार इसको करछुल से चला देंगे। हमें थोड़ी देर दूध को बॉईल करना है जब जब तक इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा मोटा ना हो जाए। उसके बाद इसमें ड्राई फ्रूट में मैंने नारियल भी लिया है, मैंने नारियल को घिस लिया है, फिर मैं इसमें डाल रही हूँ। उसी के साथ काजू और बादाम वो भी डाल रही हूँ। इन सबको हम मिक्स कर देंगे और इसको थोड़ी देर हमें लो फ्लेम पे पकाना है। दूध को थोड़ा सा मोटा सा स्ट्रक्चर होना चाहिए, खोए जैसा, मतलब खोया नहीं बनाना है, मतलब खोए जैसा थोड़ा सा होना चाहिए। और बीच में इलायची पाउडर भी हम डाल के इसको मिक्स कर देंगे। साथ ही साथ मैं यहाँ पे फूड कलर का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास फूड कलर नहीं है तो आप केसर का यूज़ कर सकते हैं। वैसे तो केसर का ही यूज़ होता है, पर मेरे पास केसर नहीं था इसलिए मैंने फूड कलर लिया है। उसके बाद फूड कलर को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो हमारा जो मिल्क है वो अच्छे से खौल चुका है, मतलब अच्छे से ये रेडी हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और जितना भी रसगुल्ला होगा वो सब एक एक करके एक बर्तन में डालते जाएंगे, जिसमें हम हमारा जो मिल्क हमने बनाया है वो इसमें डालेंगे। तो देखिए मैंने सारा रसगुल्ला इसमें बना के डाल दिया है। उसके बाद हमने जो मिल्क बनाया है वो भी इसमें डाल देंगे।
और हमारा रसमलाई जो है बन के रेडी हो गया। इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता, ना आपका फूटने का डर होता है, ना क्रैक आने का डर रहता है और इतना अच्छा बन के रेडी होता है। मैं आपको क्या बताऊँ, आप इसको रेस्ट करने के लिए ओवरनाइट रख सकते हैं या फिर दो चार घंटे रख सकते हैं, तब दो चार घंटे के बाद आप खा सकते हैं। उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स स्प्रिंकल कर दिया है ताकि देखने में अच्छा लगे। तो इस इस rakshabandhan आप ये रेसिपी बना सकते हैं और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो, फिर इजी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कोई गलती देखिए तो वो भी कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए मैं आपको नेक्स्ट मॉर्निंग में अपना रसमलाई दिखा रही हूँ और देखिए कितना अच्छा फूल गया है और कितना अच्छा बन गया। उससे तो आधा ख़त्म हो गया पर मैं आपको दिखा रही हूँ। तो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।